हालो वंग वेलकम फ्रेंड्स मैं नेम इस सूरज कुमारतिवारी और यूवर वाचिंग कंप्यूटर एंड एक्सल सॉलोशन चैनल फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं सी प्लस प्लस में एक प्रोग्राम के बारे में जिसमें हम इम्पलॉई आईडी employee की salary का detail पूरा बनाएंगे तो चलिए आईए देखते हैं कि कैसे हम उस program को बना सकते हैं ये program पहले से बना हुआ है इसको मैं करता हूँ हटाता हूँ यहां से ये हटा देता हूँ और इसको close कर देते हैं यहां से quite save काम करते हैं इसको यहां से program ही अटा देते हैं थोड़ा और नीचे आएंगे बस यहां से इसको अटा देना है यहां लिखेंगे iostream.h चुकि हम C++ पढ़ रहे हैं hash include koneo.h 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 लिखने के बाद data type लेंगे data type लेने के बाद यहां बनाएंगे name नाम से एक array बना लेता हूं जिसकी size मैं 52 52 ठीक है नीचे आएंगे अब यह accept क्या काम करता है यह हम अगले वीडियो में वीडियो मैंने बनाया है तो यही program इसमें हम देखेंगे तो wide accept करने के बाद जो है curly bracket लगा करके जब नीचे आएंगे तो यहाँ c out लगाना होगा हमें ठीक है तो लगाते हैं c out c out ठीक है और इसके बाद यहाँ पर backslash n लगाता हूं मैं ठीक है क्या लगाऊंगा backslash n line change करने के लिए और यहाँ लिखेंगे enter the employee ठीक है enter the employee id employee name and salary enter the employee id employee id salary enter the employee id name करते है इसके बाद salary name and salary ठीक है यह लिखने के बाद इसको यहाँ से बंद करिए और बंद करने के बाद यहाँ पर लगाईए end l end l तो यह end l के बारे में भी अगले वीडियो में समझेंगे कि यह क्या काम करता है अब यहाँ c in लगाएंगे ताकि यह सारी values इसमें आके store हो सके scanf का जो काम होता है c language में वही c in का काम होता है ठीक है name लिख दिया हमने यहाँ पर और name लिखने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे salary देंगे s a l a r y ठीक है salary दे दिया हमने अब यहाँ पर इसको यहाँ से terminate कीजिए नीचे आईए और फिर यहाँ पर इसको बंद कीजिए फिर white display एक function लगाईए white display डिस्पले कराने के लिए ठीक है white display तो display लगाने के बाद जब नीचे आईएगा तो फिर यहाँ पर आपको देना होगा सारा detail तो लगाईए फिर see out और फिर यहाँ लिखेंगे हम employee details e-m-p-l-o-y-w-d-e-t-a-i-l-s details ठीक है employee details लिख दिया हमने और यहाँ पर लगादो endl endl see out employee id अब लगाएंगे employee id ठीक है इसको बंद कीजिए और यहाँ लगा दीजिए id ठीक है यहाँ लिखेंगे id चुकि हम id ही print करा रहे हैं और यहाँ पर लगाएंगे endl endl terminate करेंगे फिर नीचे आएंगे तो फिर see out लगाएंगे see out और यहाँ पर क्या देंगे employees name देंगे ठीक है salary तो होई गया है employee name देंगे salary अभी नहीं हुआ है employee name ठीक है employee name दे दिया हमने और इसको यहाँ से कर दीजिए close ठीक है और close करने के बाद आपको क्या करना है name देख करके यहाँ पर लिख दीजिए name ठीक है name ठीक है और यहाँ पर कर दीजिए यहाँ पर मैंने handle नहीं लगाया आप ध्यान दीजिएगा see out और यहाँ पर क्या करिए आप देदीजिए employee की salary यही बचा हुआ है employee salary ठीक है employee salary देदीए हमने और close किजिए यहाँ पर देदीजिए salary था salary देदीजिए salary ठीक है और बस terminate कर दीजिए हो गया काम यहाँ पर इसको बंद कीजिए और यहाँ पर आईए semi colon लगाईए यहाँ जब नीचे आएंगे तो अब main function बनाना होगा main function अभी तक हमने बनाया नहीं बिना main function के program चलेगा नहीं main function बना दीजिए void main लिख दिया हमने और नीचे आये तो यहाँ पर हम calip bracket लगाएंगे और यहाँ पर देंगे employee देखिए यहाँ पर employee obj ठीक है यह भी एक function है ठीक है यहाँ पर देखिए अब मैं नीचे function लगाने बाला हूँ देखिए यह function है obj.accept obj.accept abc ept ठीक है तो यह function क्या काम करता है मैंने कहा आपसे कि अगले वीडियो में हम समझेंगे और नीचे भी जो आएगा उसका उसकी भी पूरी description अगले वीडियो में देखेंगे obj.display ठीक है enterprise किया यहाँ पर देखिए छुड़ गया है function है तो यह तो लिखना ही पड़ेगा अब यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर लगा देंगे getCH हमारा काम हो गया हमारा program बन करके तयार है आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको save कीजिए यह मैं लिखता हूँ employee detail ठीक है by default sorry employee यहाँ पर सिर्फ employee देना होगा ठीक है यहाँ पर देते हैं small में देते हैं capital हो जा रहा है employee नाम से हमने बना दिया program अब इसको compile करवाते हैं अब इसको run करवाते हैं अब देखे यहाँ पर क्या कर रहा है enter employee id name and salary ठीक है तो मैं employee की id इंटर करता हूँ 12 ठीक है अब क्या करना है employee का name है ram अब employee की salary ठीक है अब इंटर किया यहाँ पर employee की id employee की salary क्या है 10,000 ठीक है यह तीनो चीजह और name तो उपर हमने दिया ही है तो name salary सारी सारा कुछ यह लिख करके अब हम देखेंगे कि जो हमने end l लगाया है last में यह आप देखिए सब में हम end l लगाते हुए आये हैं name में end l नहीं लगाया है और salary में नहीं लगाया है जब हम इसको run करते हैं तो क्या होता है name और salary तो देखे नेम जो है उपर आता है और salary भी उपर आ रही है ठीक है अब हम क्या करेंगे नेम और salary में भी and L लगा देते हैं देखते हैं क्या होता है ठीक है employee नाम से था हमारा इसको हम open करेंगे और यहां से इसको cut करता हूँ फिर से open करता हूँ इसको और यह EMPLY employee ठीक है तो हमें कहां जाना है आना यहां पर और यह देखना है उपर थोड़ा सा यहां पर देखिए यहां पर अंडल नहीं लगाया था हमने चलिए लगाते हैं देखते हैं क्या होता है नेम के बाद हमने लगाया एंडल ठीक है लगा दिया टर्मिनेट किया इसको सेफ करते हैं देखते है प्रोग्राम चलता है या नहीं रन होता है प्रोग्राम तो हमारा रन हो गया अब यहां कहा रहा है इंटर employee ID तो employee ID 1 इंटर कर दिया हमने अब employee इंटर करना है रमेश र-a-m-e-s-h ठीक है अब salary इंटर करनी है ठीक है तो यह देखिए ID 1 हो गया नेम क्या हो गया रमेश हो गया और salary क्या हो गई 10,000 हो गई तो आपको यह बात समझ में आ रही होगे कि अंडर का क्या मतलब है यहां पर ठीक है इसके पहले जब हमने किया था अंडर नहीं लगाया था तो क्या हो रहा था देखिए यहां पर salary भी आ रही है और ID भी आ रही है तीनों आ रहा है ठीक है अभी मैं क्या करूंगा एंडर को हटा दूँ यह concept म मैं यही clear कर देता हूं एंडल वाला ठीक है यहां पर एंडल को हटाता हूं एंड एल यह हटा देता हूं मैं ठीक है यह हटा दिया हमने अब इसको save कीजिए वापस से तो save कर दिया अब run करवाई यह अब यहां पर कह रहा है enter employee ID तो employee ID 4 ठीक है employee का name Ram ठीक है और employee की salary जो भी कुछ हो ठीक है तो यह देखिए यह क्या हो रहा है employee name employee salary यह दोनों एक ही में आ रहा है और ID जो है इसके पहले क्या हो रहा था इसके पहले ये हो रहा था पहले क्या आ रहा था इंपलॉई ये दिखिए यहाँ पर कैसे आ रहा था तो दोनों में आप अंतर महसूस कर सकते हैं ठीक है उमीद है ये वीडियो समझ में आई होगी और अगला वीडियो जो है पूरा इसका description लेकर मैं आऊँगा और उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक कीजिए और वीडियो को खूब शेयर कीजिए ताकि ये जानकारी मुफ्ट में लोगों तक पहुंच सके थैंक्यो फूर वाचिक देस वीडियो